पूर्व कप्तान virat kohli ने एशिया कप में अफगानिस्तान के खिलाफ अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर का पहला शतक जड़ा। उन्होंने इकसठ गेंदों पर नाबाद 122 रन बनाए, जिसमें 12 चौके और 6 छक्के शामिल हैं। इसके साथ ही इकहत्तरवीं सदी, जिसका बेसब्री से इंतजार किया जा रहा था, आखिरकार उसका अंत हो ही गया। अफगानिस्तान के खिलाफ शतक जड़ने के बाद कोहली अब सबसे ज्यादा शतक लगाने की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आ गए हैं। वह रिकी पोंटिंग के साथ दूसरे नंबर पर पहुंच गए हैं। सचिन तेंदुलकर इस लिस्ट में पहले नंबर पर हैं, जिन्होंने सौ अंतर्राष्ट्रीय शतक लगाए। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान virat kohli ने अफगानिस्तान के खिलाफ एशिया कप के सुपर फोर मैच में शतक जड़ा। उन्होंने अपने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय करियर का पहला शतक जड़ा। कोहली 2010 से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन उन्हें टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में शतक लगाने में 12 साल लग गए। वह छियानवे पारी में शतक लगाने में सफल रहे हैं, इसलिए अब इनका औसत इक्यावन प्लस हो गया है। इस तरह उन्होंने आईपीएल में कुल पांच शतक लगाए हैं, लेकिन उन्हें टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में पहला शतक जड़ने में इतने साल लग गए। अकेले 2016 आईपीएल में कोहली ने चार शतक लगाए थे। उस साल उन्होंने नौ सौ तिहत्तर रन बनाए थे। यह रिकॉर्ड आज तक बरकरार है। virat kohli ने अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर का पहला शतक लगाने के साथ ही इकहत्तरवां इंटरनेशनल शतक भी अपने नाम किया है। कोहली ने इकहत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय शतक भी पूरा कर लिया है, जिसका हर किसी को बेसब्री से इंतजार था। वह पिछले तीन साल से शतक नहीं लगा पा रहे थे। उन्होंने आखिरी बार 23 नवंबर 2019 को बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट मैच में शतक लगाया था। इसके बाद वह तीन साल तक शतक से चूक रहे थे। virat kohli अब इस लिस्ट में दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं। वह सबसे ज्यादा शतक लगाने की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आ गए हैं। वह रिकी पोंटिंग के साथ दूसरे नंबर पर हैं। रिकी पोंटिंग और virat kohli इस समय इकहत्तर अंतर्राष्ट्रीय शतकों के साथ दूसरे स्थान पर हैं। क्रिकेट के भगवान माने जाने वाले सचिन तेंदुलकर सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय शतकों के साथ इस लिस्ट में पहले नंबर पर हैं। virat kohli ने अफगानिस्तान के खिलाफ शतक लगाकर अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर का इकहत्तरवां शतक भी पूरा किया। virat kohli ने इसके लिए सबसे कम पारियों में इकहत्तरवां शतक पूरा किया है। उन्होंने 522 पारियों में अपना इकहत्तरवां शतक लगाया है। सचिन तेंदुलकर इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं। उन्होंने कुल 523 पारियां खेली और अपना इकहत्तरवां शतक जड़ा। रिकी पोंटिंग ने छह सौ बावन पारियां खेली। virat kohli के टी ट्वेंटी में शतक जड़ने के साथ ही वह इस तरह की उपलब्धि हासिल करने वाले सातवें भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं।
सुरेश रैना ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना पहला शतक जड़ा। उन्होंने 2010 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शतक लगाया था। इसके बाद रोहित शर्मा ने 2013 में शतक लगाया था। रोहित शर्मा के नाम कुल चार टी ट्वेंटी इंटरनेशनल शतक दर्ज हैं। इसके बाद इस लिस्ट में के एल राहुल का नाम आता है। उन्होंने अपना पहला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय शतक 2016 में लगाया था। के एल राहुल के नाम कुल तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल शतक हैं। इस लिस्ट में चौथा नाम भारतीय महिला टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर का है। उन्होंने साल 2018 में शतक लगाया था। इसके बाद दीपक हुड्डा का नाम आता है। उन्होंने इसी साल आयरलैंड के खिलाफ खेले गए मैच में शतक जड़ा था। इस लिस्ट में छठा नाम सूर्य कुमार यादव का आता है। उन्होंने इसी साल इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में शतक लगाया था। virat kohli के नाम अब क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने का रिकॉर्ड है। वह ऐसा करने वाले चौथे बल्लेबाज बन गए हैं। कोहली के इस लिस्ट में सबसे पहले तीन नाम आते हैं। सुरेश रैना इस लिस्ट में पहले नंबर पर आते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर रोहित शर्मा है। उसके बाद इस लिस्ट में तीसरा नाम के एल राहुल का है। virat kohli asia cup में अफगानिस्तान के खिलाफ शतक लगाने वाले चौथे भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं, जिनके नाम तीनों फॉर्मेट में शतक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले virat kohli का फॉर्म में आना टीम इंडिया को कितना फायदेमंद हो सकता है, और हाँ, आपको virat kohli का इकहत्तरवां शतक की कितनी खुशी हुई है, इस बारे में हमें अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए।
और हाँ, अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले। जय हिंद, वंदे मातरम।